मैंने उस दिन के वीडियो में भी कहा था कि bangladesh का मुस्लिम समुदाय हद से ज्यादा पागल हो चुका है। इनका मकसद पूरा हो जाने के बाद भी ये अपने करतूतों से बाज नहीं आ रहे। यही कारण है कि आजकल बहुत से पश्चिमी देश मुस्लिम शरणार्थियों को अपने देश में पनाह देने से इनकार कर रहे। आज मैं ऐसा इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि bangladesh को ये भी याद नहीं रहा कि भारत bangladesh के नहीं तो bangladesh भारत की दया पर जी रहा है। इसके बावजूद ऐसे गीदड़ भपकी भारत को देकर ये bangladeshi आखिर हासिल क्या करना चाहते हैं। जी हाँ दोस्तों, आज एक ऐसी धमकी भारत को bangladesh ने जारी की है कि जिसे देख आपका माथा भी भड़क उठेगा और आप भी यही कहेंगे कि बस बहुत हुआ, अब ऐसे देशों की ना तो कोई मदद की जानी चाहिए ना ही इनसे कोई संबंध रखने जरूरी है। तो ऐसी क्या गीदड़ भपकी bangladesh ने भारत के लिए जारी कर दी, चलिए इस वीडियो में विस्तार से समझते हैं। दरअसल आपको याद होगा कि जब से bangladesh में तख्ता पलट हो चुका है और हिंदुओं पर अत्याचार किया जा रहा है, तब से भारत ने bangladesh को लेकर अपना सभी ट्रेड पूरी तरह से बंद कर दिया। वेस्ट बंगाल, बिहार, मेघालय, मणिपुर और मिजोरम इन राज्यों से अनाज का एक दाना भी bangladesh एक्सपोर्ट नहीं हो रहा है। इस समय करीब 1600 के आसपास सब्जी मंडी के ट्रक bangladesh की सीमा के पास खड़े हैं, लेकिन वो bangladesh नहीं जा पा रहे क्योंकि भारत सरकार की सख्त चेतावनी है कि जब तक मंत्रालय से कोई निर्देश जारी नहीं होते तब तक कोई भी व्यापारी bangladesh को कोई भी सब्जी या अनाज सप्लाई नहीं करेगा, वरना उस पर कानूनी कार्यवाही की जाएगी। और दोस्तों, भारत सरकार की यही बात bangladesh की विरोधी पार्टी को चुभ गई। वैसे मैं बात कर रहा हूँ BIK यानी bangladesh इस्लामिक खिलाफत पार्टी की, जो कि bangladesh की एक बड़ी पॉलिटिकल पार्टी है और ये भारत से काफी नाराज भी रहती है। अब इसी पार्टी के मुखिया अब्दुल अल कासिम ने भारत को धमकी भरे लहजों में ये कहा कि भारत सरकार bangladesh के साथ व्यापार बंद करके सही नहीं कर रही। एक तो पहले ही आपने हसीना को पनाह देकर bangladesh से गद्दारी की है, उसे हमें वापस भी नहीं लौटाई जा रही। इतना ही नहीं तो हमारे लोगों के लिए भारत के दरवाजे भी बंद कर दिए गए हैं, फ्लाइट्स भी स्थगित कर दी गई, सिर्फ एक हसीना के लिए। ये ठीक नहीं। अब्दुल के मुताबिक हम भारत से दुश्मनी नहीं चाहते, पर अगर भारत हमारे साथ ऐसा ही व्यवहार करता रहा तो हम भी भारत को यूजीए में घसीटने में देर नहीं लगाएंगे। अगर आज हमारे देश में दंगे फसाद हो रहे तो भारत भी कोई दूध का धुला नहीं। कश्मीर को लेकर भारत सरकार की क्या नीति है सब जानते हैं। अगर हमारे मुल्क में हिंदुओं को प्रताड़ित किया जा रहा है तो वहां कश्मीर में भी अल्पसंख्यक मुस्लिम वर्ग के साथ भेदभाव ही हो रहा है और ये मुद्दा हम यूएन में भी उठा सकते हैं। इसीलिए भारत हमारे साथ ट्रेड पुनः शुरू करे। अब देखिए दोस्तों, इसे कहते उल्टा चोर कोतवाल को डांटे।
भारत ने सब्जी के ट्रक रोके हैं, इसलिए bangladesh में महंगाई बढ़ी और इसी महंगाई को देख bangladesh की पॉलिटिकल पार्टियां अपना आपा खो रही है। अब अब्दुल्ला ने यूएन का जिक्र इसलिए किया क्योंकि हाल ही में यूएन सचिव लीसा कॉर्नेल ने कश्मीर मुद्दे पर यह स्टेटमेंट दी थी कि भारत पाकिस्तान के साथ मिलकर इस मुद्दे को सुलझाए, जो कि यूएन हमेशा कहता रहता है। लेकिन इसी बात पर bangladesh जोर मार रहा है। यकीन नहीं होता कि जिस bangladesh पर पाकिस्तान ने इतने जुल्म किए, उसके जुल्मों से बाहर निकालने के लिए युद्ध करना पड़ा, उसी के साथ bangladesh अपनी दोस्ती बना रहा है और जिसने bangladesh को आज़ाद कराया था उससे मात्र दुश्मनी निभा रहा है। क्या करे ऐसे पड़ोसियों का? अब आप ही कमेंट करके अपनी राय दे कि हमें bangladesh के साथ व्यापार शुरू करना चाहिए या फिर नहीं। कमेंट करके अपनी राय जरूर दे और हाँ, वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब भी जरूर करें। जय हिंद।